दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता चल चुका होगा, कि Queen Elizabeth 2 का कल, यानि की 8 सितंबर 2022 को निधन हो गया Queen Elizabeth 2 दुनिया की सबसे फेमस लोगों मैंसे एक थी, इनके बारे में जनरल वादे तो सबको पता होगी पर हम आपको इनके कुछ ऐसे शौकिंग फेक्ट्स बताएंगे, चिनको जानकर आपके होश उड़ जाएंगे Queen Elizabeth 2 सिर्फ United Kingdom की ही नहीं, बलकि Australia, Canada और New Zealand की भी Queen थी दुनिया में जो बेहत जरूरी नियम काईदे कानून, एक नागरिक पर लगते हैं, वो Queen पर नहीं लग सकते थी जैसे वो चाहें तो कोई भी बैंक लूट सकती थी, या फिर किसी का भी मर्डर कर सकती थी, वो कोई भी कानून तोड़ सकती थी वो चाहें तो कितने भी नोट यानि की करंसी चाप सकती थी, उनके पास खुद की एक नोट चापने की मशीन भी थी Queen Elizabeth 2 के पास ना तो कोई पासपोर्ट था, ना ही कोई ड्राइविंग लाइसेंस, यानि वो किसी भी देश में आ जा सकती थी और किसी की भी कार चला सकती थी, आपकी भी Queen Elizabeth 2 को कोई भी टेक्स नहीं देना होता था लेकिन फिर भी अपनी इच्छा से वो 1992 से गवर्मेंट को टेक्स दे रही थी Queen को ये राइट था कि वो कभी भी, किसी भी वक्त, किसी भी देश पर अटेक कर सकती थी वो भी बिना किसी की सला लिये, अपने एक ही ओर्डर कर Queen ने Britain और Britain के आसपास की सारी whales और dolphins को खरीद लिया था वही इनकी मालकिन थी, इसलिए उनके अलावा कोई दूसरा इने नहीं पाल सकता Britain में हंसों को मारना और खाना गैर कानूनी है पर Queen के पास इने मारने और खाने का पूरा पूरा राइट था राजगराने की यही एकलौती लेडी वारिस थी जिन्हों ने World War 2 की लड़ाई में हिस्सा लिया था जिसमें इन्हों ने एक Military Truck Driver और एक Mechanic की भूमे का भी निवाई था साल 1947 में इनकी शादी राजकुमार फिलिप से हुई पर आपको जानकर हैरानी होगी कि फिलिप इनके दूर के कजन लगते रहे और अपनी शादी पर जो गाउन इन्होंने पहना था वो राशन की कूपन से खरीदा था Queen Elizabeth 2 अपनी fitness को लेकर काफी alert रहती थी इन्होंने इतनी lavish life होते हुए भी ना तो कभी late night parties की ना कभी cigarettes को हाथ लगाया पर वो अपने lunch के साथ wine और dinner के साथ champagne लेना कभी नहीं भूलती थी Queen Elizabeth 2 पहली ऐसी इन्सान है जिसने एक देश की commander रहते हुए सबसे जादा विदेशी तौरे भी जिये दोस्तों भले ही Queen Elizabeth 2 इस दुनिया में नहीं रही मगर फिर भी वो इस दुनिया के करोणों दिलों में हमेशा एक रानी बनकर ही रहेंगी